प्रेम से बोलो हर हर mahadev. भगवान bholenath अपने शरीर पर भस्म, अपनी जटा में गंगा, माथे पर चंद्रमा और गले में नाग धारण करते हैं। इन सभी चीजों को धारण करने के पीछे अलग अलग किस्से हैं। आइए इस वीडियो में जानते हैं कि भगवान शिव के नाग धारण करने के पीछे क्या kahani है। भगवान bholenath का रूप जितना रहस्यमय और विचित्र है, उतना ही आकर्षक भी है। वे अपने शरीर पर भस्म, अपनी जटा में गंगा, माथे पर चंद्रमा और गले में नाग धारण करते हैं। इन सभी चीजों को धारण करने के पीछे अलग अलग किस्से और मान्यताएं हैं। असल में भगवान शिव न केवल मनुष्यों पर बल्कि अन्य जीवों पर भी अपनी कृपा बनाए रखते हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है उनके गले में नाग और वाहन नंदी। भगवान bholenath एक ऐसे देवता हैं जो समाज में सबसे बहिष्कृत चीजों को अपना साथी मानते हैं। जैसे सर्प एक ऐसा सरीसृप है जिससे मनुष्य डरता है, bholenath ने उसे अपने गले का हार बना लिया, उसे सम्मान दे दिया। लोग शमशान घाट में जाने से डरते हैं, भगवान शिव ने वहां का भस्मी अपना लिबास बना लिया। कैलाश पर्वत जहां इंसानों पहुंचना असंभव हुआ करता था, भगवान शिव ने उसे अपना घर बना लिया। खैर, आइए इस लेख में जानते हैं कि भगवान शिव के नाग धारण करने के पीछे क्या kahani है। शिव जी के गले में क्यों लिपटा रहता है सांप? धार्मिक कथाओं के अनुसार नागराज वासुकी भगवान शिव के परम भक्त थे। वे हमेशा शिव जी की पूजा करने में लीन रहते थे। शास्त्रों के मुताबिक समुद्र मंथन के दौरान नागराज वासुकी ने रस्सी का काम किया था, जिससे सागर को मथा गया था। इसके बाद नागराज वासुकी की भक्ति से प्रसन्न होकर शिव जी ने इन्हें नागलोक का राजा बना दिया। साथ ही अपने गले में आभूषण की भांति लिपटे रहने का वरदान दिया। शिव जी के अन्य प्रतीकों का कुछ न कुछ किस्से हैं जिसके बारे में भी आपको जानना चाहिए। मां गंगा। धार्मिक कथाओं के अनुसार है कि देवी गंगा शिव जी के करीब रहना चाहती थी, इसलिए धरती पर उतरने से पहले मां गंगा ने प्रचंड रूप धारण कर लिया था। कहा जाता है कि इस स्थिति को संभालने के लिए शिवजी ने गंगा को अपनी जटाओं में स्थान दिया।
अगर भगवान शिव ने ऐसा नहीं किया होता तो सृष्टि की रचना प्रभावित होती। नंदी। शास्त्रों के मुताबिक नंदी और शिव एक ही हैं। ऋषि शिलाद की कठोर तपस्या के बाद शिव जी ने नंदी रूप में उनके घर जन्म लिया था। bholenath नंदी की कठोर तपस्या से प्रभावित होकर उसे अपनी प्रिय सवारी के रूप में स्वीकार किया। चंद्रमा। शिव पुराण के मुताबिक चंद्रमा का विवाह दक्ष प्रजापति की सत्ताईस कन्याओं से हुआ था। सभी कन्याओं में चंद्रदेव रोहिणी से विशेष स्नेह करते थे। इसकी शिकायत जब अन्य कन्याओं ने दक्ष से की तो दक्ष ने चंद्रमा को क्षय होने का शाप दे दिया। इस शाप से बचने के लिए चंद्रमा ने भगवान शिव की तपस्या की। चंद्रमा की इस तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान bholenath ने चंद्रमा के प्राण बचाए और उन्हें अपने शीश पर धारण किया। प्रेम से बोलो हर हर mahadev. mahadev की कृपा दृष्टि से आप सभी के जीवन में सुख, शांति एवं समृद्धि सदैव बनी रहे। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद मित्रों।